Hello guys, welcome to our YouTube channel EducationWire. Let's talk about My Beautiful Laundry by Haneev Qureshi. ये एक screenplay है और ये जो Haneev Qureshi जी है ये British-Pakistani ओधर है. इनका work My Beautiful Laundry के बारे में बात करेंगे. My Beautiful Laundry published वा 1985 में और ये उन लोगों के बारे में बात है जो लोग एक टाइम पर colonized थे. That means वो जगएं जिन पर Britishers ने एक टाइम पर ruling की थी उन जगएं के लोगों के बारे में जो अभी अपनी अपनी होमलेंड छोड़ कर British area में उन्हीं के साथ रहते हैं. 1948 में former British colony, specially Pakistan से बहुत सारे लोग एक better life देखने लगे western areas में. और वे अपनी होमलेंड को छोड़ कर British civilization का part बन गए. हनीफ कुरेशी जी everyday immigrant problem दिखाते हैं कि किस तरह ये जो immigrants हैं यहाँ पर आई होए हैं अलग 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 देशों से लोग वो किस तरह से किन किन problems का सामना कर रहे हैं. My Beautiful Laundry एक ऐसी स्टोरी है जो एक young man की problems के बारे में बताती है जहाँ पर एक young man ओमर अली अपनी पाकिस्तानी tradition और साथ में modern British lifestyle के बीच में फस गया है. साथ में ये स्टोरी Margaret Thatcher के time period के बारे में भी बताती है कि जिस time पर वो प्राइम मिनिस्टर थी Britain की उन्होंने social welfare programs को कैसे cut कर दिया था साथ में trade union power को भी reduce कर दिया था और वो जो समय था economic और political turmoil का समय था. सो अब बात करते हैं स्टोरी के बारे में और मिलते हैं इनके character से. हुसेन जो है ये फादर है ओमर अली के. ओमर अली जो है main protagonist है इस स्टोरी का जिसके चारो और स्टोरी गूमती है. सो ये हैं ओमर अली और इनके जो फादर है वो हुसेन. इसके अलावा हुसेन के एक मित्र है नासीर जो की वहीं लंदन में ही रहते हैं ये सब लोग और उनकी डोटर है तान्या. नासीर की डोटर है तान्या. इसके अलावा कुछ friends इन्हें यहां मिले सलीम, जोनी और राके साथ क्योंकि पाकिस्तानी ट्रेडिशन और modernist lifestyle ब्रिटेन का उसके बीच में वो फस गए हैं. सो ये 1980s लंदन की बात है और इनके पिता हुसेन एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट. लंदन में तो रहते हैं बट ब्रिटेन की और वहां की politics उन्हें पसंद नहीं. सबसे कटे-कट रहने से उन्होंने अपनी जो lifestyle है वो एलकोहल से भर ली है. वो एलकोहल का सेवन करने लगे जिसकी वज़े से सारे काम का भार ओमर अली पर आ गया. ओमर एक पाकिस्तानी फादर और एक वाइट लेडी के बेटे थे यानि कि ओमर के जो पिता पाकिस्तानी थे और जो उनकी मदर थी वो वाइट थी यानि कि एक बिटिश लेडी थी. हूँ committed suicide जिन्होंने suicide कर ली थी अभी जो दो कल्चर मिक्स हो गए हैं कि पाकिस्तानी फादर थे और उनकी मदर जो थी वो वाइट थी जिसकी वज़े से ओमर के identity जो थी वो मिक्स थी. ओमर के एक अंकल नासीर एक successful businessman थे. ये जो है ये नासीर एक successful businessman थे और हुसेन ने उनसे ओमर को काम पर रखने को कहा. उसे एक कार भोशिर की जोब भी मिली. लोंडरी में काम करने लगा. चल्द ही उसने इसे एक successful काम में बदल दिया. अब सब अच्छा चल रहा था. ओमर का ये friend जोनी इसके साथ ओमर के relations school time में काफी अच्छे थे बद स्कूल खतम होने के बाद ये दोनों भी अलग-अलग हो गए. जोनी जो है ये एक white man है और इन दोनों की मितरता काफी गहरी चली. और ये सलीम drugs traffic का का काम करता है और ये दोनों ओमर और जोनी मिलकर सलीम क ड्रक्स को deliver करते हैं. कुछ cash हासिल करके laundry की redecoration भी करते हैं. laundry जो है एक successful business बन गई. नासीर अपनी mistress राकेल के साथ वहाँ पर आता है. जो नासीर है उसका uncle ओमर का वो अपनी mistress राकेल को वहाँ पर लेकर आता है. वो दोनों मिलकर dance करते हैं और दूसरे तरफ जोनी और ओमर एक romantic relationship बनाते हैं एक दूसरे के साथ. इधर तान्या नासीर की बेटी वहाँ पर आ जाती है और राकेल और नासीर को एक साथ देखते ही राकेल को भला बुरा सुनाती है. राकेल तान्या की बातों से बेज़िता हो जाती है और वहाँ से चली जाती है. और फिर ओमर नशे क की हालत में तान्या को परपोस कर देता है. तान्या उसे मनी खठा करने को कहती है कि अगर तुम्हारे पास पैसा होगा तब ही वह उससे शादी करेगी. दूसरी तरफ ओमर के फादर जोनी के पास जाकर ये कहती है कि ओमर को समझाए कि वो अपने कॉलिज चाए वो उसे ऐस लोंडरी में काम करते देख कर खुश नहीं रह सकते और उधर ओमर अपनी लवर जिससे वो शादी करना चाहता है तान्या उसके लिए मनी कलेक्ट करना चाहता है. ओमर पैसे के लिए एक और लोंडरी चलाने की सोचता है जो की अभी उसके अंकल नासीर के पास है. कुछ द तान्या जोनी से पूछती है ओमर के बारे में और कहती है कि वह सब छोड़ कर जा रही है. जोनी कुछ नहीं बोलता और वहां से वो चली जाती है. कुछ लोग सलीम, ओमर और जोनी पर हमला कर देते हैं. ओमर जोनी को बचाता है और वहां से सब निकल जाते हैं. नासीर और ओमर के फादर मिलकर ओमर के फ्यूचर की बात करते हैं नासीर तान्या को देखता है यानि कि अपनी बेटी को देखता है पर उसकी बेटी तो उससे नाराज है क्योंकि वो अपनी मिस्ट्रिस के साथ घूमता है और उसकी मा को धोका दे रहा है तो वो तान्या वहाँ से चली जाती है वह तान्या को अवाश लगाता है पर वह चली जाती है वहाँ से disappear हो जाती है ओमर जोनी को दवा लगाता है और they both had fulfilled their physical और emotional needs and make continue their romantic relation with each other ओमर और जोनी एक साथ रहने रखते हैं दोनों एक दूसरे की physical और emotional needs को पूरा करते हैं इस तरह ये स्टूरी खतम होती है लेकिन इस स्टूरी में बहुत सारी चीजे अलग से रिप्रेजेंट करती है जैसे कि हाइब्रेडिटी, इंटर कल्चर, रेशियल चीजे जैसे कि जिन लोगों ने अटेक किया वो रेसिजम की वज़े से अटेक किया उन पर साथ में यहां ओमर अली के स्टूरगल से वहाँ पर गए हुए इमिग्रेंट्स का स्टूरगल दिखाया है है कि उन्हें किस-किस तरह की प्रोब्लम का सामना करना पड़ा So this is all about my beautiful laundry. I hope you guys understand. If you understand, like this video, share it and subscribe it. Thank you